नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। Ekdum Sidhi Baat में आपका बहुत स्वागत है और आज हमारे साथ मौजूद हैं 2016 से पहले यूपी की राजनीति में तहलका मचा देने वाले Dr. Sanjay Nishad, जो कि nishad party के अध्यक्ष भी हैं और कैबिनेट मंत्री भी हैं यूपी सरकार में। सर, आपका बहुत स्वागत है इस खास प्रोग्राम में।
आपके भी चैनल को और आपको बधाई है, ढेर सारे दर्शकों को भी बधाई दूंगा आपके इस आज के इस खास कार्यक्रम में।
सबसे पहला सवाल डॉक्टर निषाद जी से यही रहेगा मेरा कि 2024 को लेकर क्या मंथन और क्या चिंतन है। सुना है कि अपने सिंबल पर पार्टी चुनाव लड़ने जा रही है 2024 का।
पार्टी खड़ी और बड़ी इसीलिए होती है कि चूँकि एक झंडा, एक टोपी, एक नारा, एक नेता, एक सिंबल, ये पांच राजनीतिक हथियार हैं। ऐसी पांच राजनीतिक हथियारों का शिकार हुआ है निषाद मछुआ। कभी ये हाथी, साइकिल, पंजा सबका झंडा उठाया, पांचों हथियार, तो उसे वो हीरो हो गए और उनका हथियार था तो ये मछुआ समुदाय जीरो हो गया। तो इसलिए कहा कि भाई कब जब निषाद राज के किले पर झंडा था, इनका खुद का जय निषाद राज का झंडा था, तब ये सोने की चिड़िया रही, भगवान राम रहे, निषाद राज रहे थे, अब राम राज था। लेकिन इनके झंडे में मुगलों का झंडा आ गया, फिर अंग्रेज़ों का झंडा आ गया। जिसका झंडा था उसने खूब पीठ पर डंडे बजाए, साढ़े सात सौ रुपये मुगलों ने बजाया, साढ़े तीन सौ रुपये अंग्रेज़ों ने बजाया। अब वो ले गए फंड, हम लोगों को दे दिया दंड। तो ये झंडा जो होता है, ये नारा और टोपी जो होता है, ये चुनाव चिन्ह होता है, ये चूँकि ये पहले भगवान राम और निषाद राज बजट बनाते थे, तब प्रजा सुखी थी, तब राम राज था। लेकिन कांग्रेस, सपा, बसपा ने जब बजट बनाया तो वो बजट का अपने लोगों को हिस्सेदार बना दिया और हमारे लोगों को बजट का शिकार बना दिया। ये अट्ठारह परसेंट आबादी मछुआ समुदाय जो इकट्ठा हुआ था, अंग्रेज़ों को नदियों में डुबो डुबो के मारा था और अंग्रेज़ों और मुगलों को मार कर भगाया था, काट कर भगाया था। और अंग्रेज़ों ने ब्रिटिश पार्लियामेंट में कहा था कि डॉक्टर का बेटा डॉक्टर, इंजीनियर का बेटा इंजीनियर होता है। ये कतली और बदमाश जातियां हैं, ये हमें कत्ल करके मार रही हैं, ये जन्मजात अपराधी हैं और इन्हें जो है क्रिमिनल कास्ट घोषित करो। ब्रिटिश पार्लियामेंट में काला कानून बन गया। हमारे लोग इस देश को आज़ाद कराने के लिए क्रिमिनल कास्ट हो गए, उजड़ गए, तो देश आज़ाद हो गया, संविधान बन गया। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हो गया, उन्नीस सौ पचास में संविधान बन गया, उसमें मझवार, गौड़, तुरैया, खरवार, बिलदार, खरोट, कोली, साथ लेदरमैन, वाशरमैन, फिशरमैन, क्राफ्ट्समैन के अनुसूचित जात की सूची में हुई। मैं कहता हूँ आज के देश तो आज़ाद हो गया, संविधान बन गया, लेकिन जो क्रिमिनल कास्ट जातियाँ थीं जिनको जन्मजात अपराधी घोषित किया था अंग्रेज़ों ने, तो आपने देखा होगा कि वो इकतीस अगस्त उन्नीस सौ बावन तक ये गुलाम थी। आज़ाद भारत में ये जातियाँ, एक सौ तिरानवे जातियाँ जिस देश को आज़ाद कराया हो, इस आज़ाद भारत के लिए हमारे लिए कलंक था कि देश आज़ाद होने के बाद भी ये गुलाम थी। और इकतीस अगस्त उन्नीस सौ बावन को बारह बजे रात को इनके ऊपर से काला कानून हटा। जब काला कानून हटा तो उसमें से इनको जो है डीनोटिफाइड ट्राइब्स कहा गया। और वो इस आधार पर कि सबसे पहले जब ये जेल में बंद थे, देश आज़ाद हुआ, गृह मंत्री पहले हमारे पटेल जी थे, वो जब जेलों का दौरा किए तो पूछा भाई क्यों बंद हो, तो किसी ने कहा साहब जाति के नाम बंद है। तो इस जाति के नाम बंद है क्यों, अंग्रेज़ों से लड़ने के नाते बंद है। तो भाई जाति के नाम से जेल में बंद रहना है तो अपराध है ना। तो उन्होंने Antha Simon Angyar criminal tribes act inquiry committee बनाई, जिसमें उन्होंने रिपोर्ट दिया criminal tribes act inquiry committee एक सौ अट्ठासी पेज का है कि ये जातियाँ एक सौ तिरानवे जातियों की दशा एस सी एस टी से भी खराब है। इनको चौहत्तर प्रकार की व्यवस्था देकर देश में इनको सम्मान मिलना चाहिए, ताम्रपत्र मिलना चाहिए, इनको रिजर्वेशन मिलना चाहिए, शिक्षा स्वास्थ्य रोजगार में मिलना चाहिए। लेकिन इनकी फाइल को कांग्रेस ने गायब करा दी। मीरा कुमारी जी आठ घंटे सोलह मिनट तक डिबेट हुआ लोकसभा में, हरिबाबू राठौर जी थे जो जो राज्यसभा सांसद थे, लेकिन उस फाइल को ही गायब करा दिया। तो ये एक सौ तिरानवे जातियाँ गुस्से में आई तो कहें गायब, कांग्रेस को ही गायब करो सत्ता से, क्योंकि जब हमारा सम्मान नहीं रख सकती, देश को आज़ाद कराने वाली जातियों के लिए इन्होंने फाइल गायब करी मुकुल वासनिक और शैलजा ने के आरक्षण के। तो हम तो दो दो प्रकार के रिजर्वेशन हमें चाहिए, डीनोटिफाइड ट्राइब्स का रिजर्वेशन चाहिए, और संविधान में लिखा गया आरक्षण वो व्यवस्था है कि एक मजबूत घोड़ा और एक कमज़ोर घोड़े को अगर एक टोकरी में चने रख दिया जाए तो मजबूत वाला सब खा जाएगा, कमज़ोर वाला कमज़ोर होता जाएगा। इसीलिए आरक्षण की व्यवस्था की कि ये जातियाँ मुगलों अंग्रेज़ों से लड़ने के नाते इनको आरक्षण दिया जाए। तो लेदरमैन की सभी उपजातियों को, केवट मल्ला के जो है उतराहा दक्षिणा मोची अहिरवार गहिरवार दोहरे, ये लेदरमैन है, रजक बरेठा कन्नौजिया ले वाशरमैन है, धोबी हैं। और उसमें लिखा केवट मल्ला मझवार जो है, केवट मल्ला आज जो है ये मझवार हैं, कश्यप कहार तुरहा हैं। तो ये बताइए कि उन्नीस सौ इकसठ में सबसे पहले गिनती हुई, हर दस साल बाद गिनती होती, उन्नीस सौ सत्रह सौ दस से शुरू हुई, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में हमारे पास सरकार नहीं थी। दस साल बाद उन्नीस सौ इकसठ में गिनती हुई। जब हम उन्नीस सौ इकसठ में केवट मल्लाह सत्तर लाख थे, तो ये पिछड़ी जाति में हमारी उपजाति को नाम डालकर दो दो हज़ार ग्यारह तक आते आते हमें सात हज़ार कर दिया मझवार। तो हमें मारने वाला कहीं हो रहा। तो ये आपने अभी कहा ना कि आपने एक तहलका मचाया है, वो किया है, तो ये तहलका मचाने वाली बिरादरी है, हल्के में रहने वाली नहीं। अंग्रेज़ों मुगलों को तहलका मचा के उन्हें तहस नहस करके हटा दिया। तो ये तहलका मचाने वाली जातियाँ जब ये जान गए, जब हमने इनको किताब लिखा भारत का असली मालिक कौन, निषाद वंश मछुआ, निषाद राज गुहराज महाराज पर, श्रृंगवेरपुर धाम पर, भले मैंने तेरह किताबें लिखी और किताब लिखकर साहित्य लिखकर इनको बताया कि तुम अनुसूचित जाति की सूची में संविधान सूचीबद्ध हो, संविधान समस्याओं का समाधान है, लेकिन इसकी जो चाबी है संविधान की वो गांव में है, और गांव में है वोटर है, और वोटर पॉलिटिकली भी होश है, उसे होश में लाना होगा, जोश में लाना होगा और उसे सही बात बताना होगा और सही जगह है।
वो काम होगा डॉक्टर sanjay nishad.
मैंने प्रोग्राम बनाया educate the educated person about the politics. इन्हें बताया भाई आप साहित्यिक ज्ञान है आपके पास, एकेडमिक शिक्षा है, परिवार पालने का शिक्षा है, लेकिन पॉलिटिक्स करने का शिक्षा नहीं है तुम्हारे पास, क्योंकि पॉलिटिक्स कुछ नहीं है। जब निषाद राज भगवान राम इस देश के गार्जियन थे, अभिभावक थे, भगवान थे, तब सोने की चिड़िया आती है। अंग्रेज मुगल आए, तलवार के बदौलत अभिभावक बने। पिछले सत्तर साल से कांग्रेस ने मूर्ख बनाकर ये झुआ भर वोट को पौआ पिलाकर जो है इन्हें वोट लेकर अभिभावक बनती रही। इनके लिए गलत कानून मतलब नीतियाँ बना के इन्हें बर्बाद करती रही। तो आज मैंने प्रोग्राम बनाया कि educate the educated person about the politics, इनको बताया जा कि राजनीति क्या है। राजनीति कुछ नहीं है, बजट बनाती है, बजट में हिस्सेदार रहोगे तो सबल रहोगे, शिकार रहोगे निर्बल रहो। पिछली सरकारों ने तुम्हें बजट का शिकार बनाया, राजनीति का शिकार बनाया, कानून का शिकार बनाया। अब शिकार नहीं, हिस्सेदार बनो। हाँ, हिस्सेदार तभी बन सकते हो जब तुम्हारे पास टोपी, झंडा, नारा रहेगा, अब विचारधारा रहेगा, भोजन भरी थाली रहेगी। इसीलिए पहला चुनाव लड़ा तो एक सीट 2017 में, 2022 में मैंने मैंने 11 सीटें में, और उसके बाद अब 2023 में मैंने देखे होंगे कि सारे नदियाँ न, सारे नदियों के सारे बड़े बड़े शहर नदियों के किनारे हैं, हमारी आबादी अच्छी खासी है। और एक मुश्त मोदी जी को इस बार जैसे 2019 में दिया, योगी जी 2022 में दिया, उसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी को 2023 में भी नगर पंचायत, नगर महानगर पालिका में चुनाव दिया और 17 के 17 सीट जीत कर हमने इतिहास दिखाया। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि इनकी आबादी अच्छी खासी है। तो अब हम लोग ये भोजन भरी थाली लोकसभा में आएगी, इसके लिए भी तैयारी चल रही है।
मेडिकल इलेक्ट्रो होम्योपैथी एसोसिएशन का गठन हुआ पूर्वांचल में, उसको छोड़कर राजनीति में आना, आगे बहुत सारे मुद्दे पर बात करें, लेकिन मैं समझना चाहूंगी कि बामसेफ से जुड़ना, सपा से भी गठबंधन करना, फिर कुछ दिनों बाद फिर बीजेपी के साथ आ जाना, फिर 2022 में यह आरोप लगना कि Dr. Sanjay Nishad जो है वो उप मुख्यमंत्री का पद चाहते हैं।
देखिए, जो ज्ञान होता है वो ज्ञान भय मुक्त करता है और ज्ञान के अभाव में लोग भयभीत रहते हैं। हमारे जितने भी नेता आए, चाहे महेंद्र सिंह राजपूत आए, धनी राम वर्मा, रघुबर दयाल वर्मा, मनोहर लाल निषाद आए, जयपाल कश्यप आए, झूरी बिंद आए, जमुना निषाद आए, फूलन देवी आए, जितने भी निषाद नेता आए इस हमारे समुदाय को हिस्सा दिलाने के लिए, इन राजनीतिक दलों ने उन्हें कुछ दिन बाद यूज किया, उसे मार दिया, क्योंकि उनके पास राजनीतिक सेना नहीं थी, वोट बैंक था। जब कैसी भाई पैसा पॉकेट में रहेगा, पॉकेट में रह जाएगा, झोले में रहेगा, तो शरीर में रहेगा, बोरे में रहेगा। तो ये बोरा भर वोट था और इस पे बोरे भर वोट पर पौआ का लेबल लगा था और इसलिए झोरे भर वोट पर लोगों ने पार्टी का लेबल लगा लगा के पावर में आ गए। झोरे भर बोरे भर वोट वाले नेताओं को इस्तेमाल किया और झोरे भर बोरे भर वोट वाले नेताओं को समय आने पर किल करा दिया। तो जब मैं इलेक्ट्रॉन पर डॉक्टर रहा, तो इलेक्ट्रोहोम्योपैथी एक पौधों के एंजाइम पर आधारित चिकित्सा पद्धति है। पौधों के इलेक्ट्रो मतलब क्विक से है, होमो मतलब होमोस्टेसिस, शरीर के सभी प्रमुख अंग एक सामंजस्यपूर्ण कार्य करके हमें स्वस्थ करते हैं। इसलिए सारे अंगों की फंक्शनल कैपेसिटी कम होने से रोग होता है। फंक्शनल कैपेसिटी इमीडिएट जो है हमें स्टडी स्टेट मेंटेन कर दिया जाए, उसे चिकित्सा कहते हैं। तो पौधों और आदमी में समानता है, इसलिए पौधों के एंजाइम है, इसीलिए लीवर ख़राब हो जाता है तो लोनली फिफ्टी टू लिवोमाइन सब डॉक्टर जो है पौधों पर, तो ये सारे अंगों की दवाई पौधों में है लंबे समय से। तो उस पैथी की मान्यता के लिए उन्नीस सौ देश आज़ाद हुआ तो उन्नीस सौ तिरपन में राज्य सरकार ने कहा था कि भाई इसे पब्लिकली मान्यता ले लीजिए, फिर हम ऑफिशियली मान्यता देंगे। लेकिन जब समय आ गया तो सब पैथी मान्यता मिल गई को जो, लेकिन ये पौधों पर आधारित भारत जो है एक, एक ट्रेडिशनल सिस्टम पर आधारित रहा, तो इसकी मान्यता के लिए हम लड़ाई लड़ते रहे। तो पता चला सुप्रीम कोर्ट में मामला गया एक बार, सुप्रीम कोर्ट के जज ने कहा कि भाई देखो कानून बनाना पार्लियामेंट का काम है, Supreme Court is not supreme, the parliament is supreme. जब सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट बड़ा नहीं है, पार्लियामेंट बड़ा है, तो पार्लियामेंट में आए तो पता चला इसके मेंबर ही बड़े हैं, इनके बिना चलता चल नहीं था। मेंबरों से मिला तो कहा साहब हमारे पास वोट है, तो मैंने बहुत मेंबरों के यहाँ गया, उनको चुनाव जितवाया कि भाई member is not supreme, the parliament voter is the supreme, the real god is voter in the democracy. हमें एक किताब पढ़ने को मिला अबाउट द पॉलिटिक्स, उसमें लिखा था कि political power the strong than the god power, राजनीतिक शक्ति बड़ी शक्ति होती है। और उसमें लिखा था कि social organisation is a sweet poison the democracy, एक सामाजिक संगठन एक मीठा जहर है क्योंकि हर पाँच साल बाद वो इस्तेमाल हो जाता है। और the every problem solve by the political party in the democracy, सभी समस्याओं का समाधान राजनीतिक दल से ही संभव है। तो चूँकि जिस जाति का कोई भी आदमी होता है, डॉक्टर होता तो उस जाति के लोग ज़्यादा पहले मिलते हैं, किसी भी कहीं भी होगा नेता होगा तो, तो हम चूँकि एक फिशरमैन कम्युनिटी से बिलोंग करते थे तो मेरी जातियाँ गरीब बहुत थी, बीमार बहुत थी, तो फिर उनके अंदर आया तो देखा कि अस्सी परसेंट जो है हमारे लोग गरीब बहुत हैं, उनके पास आ रहे हैं। बीस परसेंट लोग कहे भाई हमें अच्छा डॉक्टर बताओ, अच्छा अस्पताल बताओ। उस जो अस्सी परसेंट उसमें तीस परसेंट ऐसे थे जिनके पास किराया भाड़ा नहीं होता था, आ जाते दवाई दे दिया फिर किराया भाड़ा देना। तो ये जो सोशल जो आर्थिक विसंगति थी, तो इसे जब पता चला तो ये पता चला कि जो राजनीति में जो राजनीतिक रूप से ट्रेंड हैं वो पावर में है, पैसे वाले हैं। जो राजनीतिक रूप से अनट्रेंड हैं वो पाँव में है और पैसे से के अभाव में है। मतलब पॉलिटिकली राजनीति के जो हिस्सेदार हैं वो सबल हैं और जो राजनीति के शिकार हैं वो निर्बल हैं। अब पता चला कि राजनीति के शिकार कैसे हैं कि इनको पता ही नहीं कि मेरे वोट में क्या कीमत है, इन्हें पता ही नहीं है। पाँच साल बाद जब कैसो नेता जगाते रहे, जो जगाने वाले नेता रहे हमारे समाज के वो मार देते रहे, चूँकि उस जितने भी रोगी आते थे उसमें सत्तर परसेंट मछुआ समुदाय के लोग आते थे, अस्सी नब्बे रोगी सौ रोगी रोज देखते थे। ऐसे में जब मैंने देखा इनका दर्द तो देखा कि गांव में रहने वाली ढेर सारी जातियां, उनके पास न शिक्षा है, न स्वास्थ्य है, न रोजगार है। और सत्तर सालों में पता चला, तब पता चला कि ना ये देश संविधान से चलता।
तो फिर फिर निश्चित रूप से मैंने जब इनको ठाना कि भाई इनको हिस्सा दिलाना है तो फिर हमें पार्टी बनाना और पार्टी को जिताकर विधानसभा लोकसभा में लाना है, इनका इनका खुद का टोपी और झंडा बनाना और इनको नारा लगाना जय निषाद राज का, और फिर उनको लाना है।
ने ठाना कि हमें पार्टी बनानी है, स्थापना करनी है, संघर्ष करना है। और हुआ भी ऐसा, आपके परिवार में से विधायक भी है। हुआ भी ऐसा, विधायक भी आपके पास है, सांसद भी हैं, कैबिनेट मंत्री भी हैं, परिवार में ही है सब। कसरवल कांड,
ऐसा नहीं कह सकते परिवार में है सब। हमारे तीन विधायक में से एक विधायक हमारा बेटा, दो विधायक तो मैंने एक डॉक्टर दस साल से सपा यूज कर रही थी, दौड़ा रही थी, अंत में मैंने उन्हें लाया। मैं हार गए तो मैं दूसरे दूसरे वहाँ लाया, मैंने अर्चना में जिताया। तो मैंने ऐसा नहीं कह सकते सब, मैं पंद्रह सीट मिली तो तीन हमने तीन निषादों को लाया तो उनको लाया, और जातियों को लाया, महिलाओं को लाया, तो, तो ऐसा नहीं कह सकते सब परिवार ग्यारह विधायक हमारे घर के हैं। हम कहते हैं उनको भी है, ये गलत आरोप उन लोगों का कि इसी तरीके से समाज नाराज़ हो जाए।
कसरवल कांड कोई भूल नहीं सकता, क्योंकि ये वो कांड था तब Dr. Sanjay Nishad कहें कि असली जन्म वहीं से हुआ राजनीति में। उसके बाद फिर जेल की हवा भी खानी पड़ी, फिर जेल से बाहर भी आए, उसके बाद फिर ठाना कि हमें इस जाति को अनुसूचित जाति में शामिल करना है, आरक्षण की मांग करनी है। तब से लेकर ये आवाज़ उठती रही है। क्या लगता है अब जाकर जब बीजेपी के साथ आप आए हैं, आरक्षण पर काम हो रहा है?
आरक्षण तो आज हमने 2013 जनवरी 2013 को जब निषाद राज के किले पर मैं आया और मैं कसम खाया कि मेरा डंडा भी होगा, उसमें झंडा भी होगा, जय निषाद राज का नारा भी होगा, क्योंकि बिना टोपी, क्योंकि जब दलितों के सर पर दूसरे पार्टी का झंडा टोपी था तो वो दलदल में थे और वो पाँव में थे, और जैसे उनके सर पर जय भीम की टोपी आ गई और उनके हाथ में जय भीम का नारा आ गया और एक नेता, एक विचारधारा, एक झंडा आ गया, तो देखो उस संविधान में मिले हुए जो आरक्षण थे वो अपनी संख्या से सौ गुना ज़्यादा कर रहे हैं। तो इनके पास न टोपी था जी, सबका झंडा होता है, हाथी साइकिल पंजा का, और जिसका जिसका झंडा उठाए वो हीरो हो गए, इन्हें जीरो बना दिया नौकरी वगैरह में सब में। तो जब आरक्षण के मुद्दे पर बहुजन समाज पार्टी आई और हमारे नेता तमाम जब मारे लगे, जाने ख़त्म होते लगे, उनको ख़त्म करा दिया, तो इसमें आया कि अब लड़ाई कौन लड़ेगा। तो जब हमें पता चला कि एक बार कि ये आरक्षण एक ऐसी व्यवस्था है कि हमारे पास मझवार नाम, मझवार गौड़ तुरैया, मतलब साठ साठ मतलब छाछठ समूह है, मतलब वो जाति नहीं जातियों का समूह है, लेदरमैन है, वाशरमैन है, फिशरमैन है, क्राफ्ट्समैन है। तो लेदरमैन के बच्चे कम नंबर पाके डॉक्टर हो जा रहे हैं, निषाद का बेटा का पता चला कि अधिक नंबर पाके वो कम जो है वो फार्मासिस्ट भी नहीं हो पा रहा। तो जब देखा गया कि आरक्षण वो व्यवस्था है कि जिसके माध्यम से इनको विकास की मुख्यधारा में लाया जा सकता है कि एक मजबूत घोड़े को कमज़ोर घोड़े को टोकरी में रखा जाए तो मजबूत वाला जो है सब खा जाएगा और कमज़ोर वाला नहीं पाएगा, तो कमज़ोर वालों के लिए एक आरक्षित की गई सीटें ये लोकसभा में भी, राज्यसभा में, विधानसभा में, विधान परिषद में और हर क्षेत्रों में, राजनीतिक क्षेत्रों में। चूँकि राजनीतिक क्षेत्र का आरक्षण ही लोगों को हिस्सेदारी दिलाता है नौकरी, चूँकि भाग्य तो विधानसभा में लिखा जाता। तो अनुसूचित जात की जो सूची है वो भारत के संविधान में सूचीबद्ध है और भारत संविधान में अनुसूचित जात आयोग को पावर दिया गया है कि आप सीधे अनुसूचित जात के खिलाफ कोई भी अधिकारी अगर अन्याय करता है तो सीधे आप पनिश कर सकते हो। तो मैं उस अनुसूचित जात के आयोग से जब मिलना शुरू किया तो पता चला कि अनुसूचित जात आयोग नहीं है, वो लेदरमैन आयोग है, केवल एक बिरादरी के लिए काम कर रहा है, बाकी छियासठ समूहों का हिस्सा खाली उनको खिला रहा। सामाजिक न्याय मंत्रालय के आधार पर कि सत्ताईस तेईस परसेंट आरक्षण पर पूरे सौ परसेंट का कब्जा लेदरमैन का, बाकी जातियों का नहीं है। तो ऐसे में हमें अपनी पैथी को छोड़कर इस आरक्षण के आंदोलन में आना पड़ा। मैंने पहले लोगों को बैठ के बात किया, आरक्षण पर किताब लिखा कि आरक्षण के हकदार सबसे पहले ये लोग। मैंने आरक्षण की पूरी सूची निकाली, संविधान में जो सेंसस मैनुअल 1961 निकाला कि आरक्षण कौन तय करता, पता चला आरक्षण तय करता है registrar general of census of India कि कौन अनुसूचित होगा कौन पिछड़ा होगा, और वो राष्ट्रपति के अधीन है तो राष्ट्रपति ने 1950 में ही संविधान बना दिया। उन्नीस सौ इकसठ में पहली बार गिनती कराया कि केवट मल्ला मझवार हैं, अनुसूचित जात के हकदार हैं, तो हमारी गिनती उन्नीस सौ इकसठ में सत्तर लाख हुई। कि कश्यप कहार तुरहा की गिनती हुई। ऐसे में उतरा दक्षिणा मोची अहिरवार गहिरवार की गिनती चमार में हुई और रजक बरेठा गरनौजा की गिनती धोबी में हुई, तो उसके अनुसार उनको आरक्षण मिलता रहा। लेकिन मेरे साथ धोखेबाजी क्या हुई कि देश तो आज़ाद हो गया, उन्नीस सौ सैंतालीस में पचास में संविधान बना, लेकिन 31 अगस्त उन्नीस सौ बावन तक ये हमारे ऊपर काला कानून जो 12 अक्टूबर अठारह सौ इकहत्तर को लगा था, उसकी वजह से हम जेलों में थे। तो पहला चुनाव हमारे लोग जेल में बंद थे तभी हो गया। तो हमारे लोगों को राजनीतिक भागीदारी नहीं होने के नाते लोकसभा विधानसभा में हमारा आरक्षण ऐसे नहीं, और वो जो सेवादार जातियाँ पा गई। तो फिर पता ही चला कि भाई हमें लड़ाई लड़ना पड़ता है, क्योंकि history the mother of politics, movement is the father of politics. इतिहास राजनीति की माँ होती है और आंदोलन उसका बाप होता। अगर मेरे देश के, मेरे जातियों के लोगों ने देश को आज़ाद कराया, एक सौ सड़सठ निषादों को फांसी की सजा हुई कानपुर सती चौरा घाट में। हमारे लोग तो पहले सड़क नहीं थी, पहले हाईवे नहीं था, नदियों से यात्रा होती थी, हमारे लोग जाल के साथ माल भी ढोते थे, हम लोग धनी थे, हम लोग देश को चलाते थे। अंग्रेज़ों को डुबो के मारने के नाते अंग्रेज़ों ने काला कानून बना के हमें उजाड़ा है। तो बसाने के लिए अंथा साइमन अयंगार कमेटी का रिपोर्ट, बसाने के लिए इनको आरक्षण की व्यवस्था मझवार और तुरहा है, लेकिन मेरे साथ अन्याय हुआ। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ बावन को जब क्रिमिनल का हटाकर डिनोटिफाइड ट्राइब किया गया, लेकिन उस आयोग का गठन हुआ, विमुक्त जनजाति आयोग है, रेणुका आयोग है, चौदह आयोग बनाए गए और जब आयोग हो गए इन जातियों के साथ अन्याय हो गया। एक सौ तिरानवे जातियाँ हैं और जो पाइपलाइन रोड पर घूम रही इनके पास कुछ भी नहीं है। ऐसी दशा में इनकी लड़ाई लड़ने के लिए हमें आगे आना पड़ा। और चूँकि हम उस जाति में जन्म लिए तो पहले कहा गया ना, जिस जाति धर्म में जन्म लिया बलिदान उसी पर हो जाओ, तो ये हम लोगों को सुबह सुबह प्रार्थना कराया जाता था पूरे लंबे समय तक। तो जिस जाति में जन्म लिया उस पर बलिदान होने के लिए आगे आना पड़ेगा। तो मैंने अपने परिवार से बात की तो पता चला निषाद राज का किला बीच में पता चल गया। तो मैडम से बताया, सब लोग घर भर गए, इंजीनियर प्रवीण निषाद तेईस लोग। किले को जब देखा तो पता चला तो बहुत उजड़ा हुआ परिवार, ये तो हमारे कभी वंश में राजा थे और पता चला हम उजड़ने के नाते गरीब हो गए, नीचे हो गए। तो मतलब हम पूजनीय जात हैं, भगवान राम को पार उतारे, निषाद राज को गले लगाया और निषाद राज ने अपनी सेना लेकर राम को जो है वहाँ जो है चित्रकूट रावण राज खत्म किया, रात्रि विश्राम किए भगवान राम।
आखिरी दम तक साथ रहे।
पता चला कि वहाँ उनके सीने पर एक मस्जिद भी बन गई पड़ी हुई है निषाद राज के किले पर। पहले जंगल था, उसकी स्वर्गीय इंदिरा गांधी ने खुदाई कराई तो कागज़ मिला तो पता चला उसमें कोई भी कोई भी उसमें कागज़ में मस्जिद नहीं है। फिर पता चला वहाँ मस्जिद बनी। तो ये तमाम चीज़ें हैं, तो ये सब चीज़ें। तो मैं वहाँ जब किले पर सम तेरह जनवरी 2013 को संकल्प लेके आया कि मैं इनको संविधान, चूँकि समस्याओं का समाधान संविधान से होगा, हमारे पास वोट बैंक है, ये झुआ भर वोट है और ये बहुत ज़्यादा वोट है। और पता चला कि उपजातियों में बटा हुआ, केवट, मल्ला, बिंद, कश्यप, कहार, धीवर, रैकवार, बातन, तुरैया। चूँकि पता चला क्यों बटे हुए हैं, तो पता चला कि अंग्रेज़ों ने जब इनको पकड़ना शुरू किया, क्या पकड़ो, कहाँ नाम है, निषादो नहीं, कहाँ सब बिंद है, केवट है, हाथ जोड़कर उपजाति जो जो काम करते रहे बन गए। तो ये तमाम उपजातियों में बटे गए। इनको इकट्ठा करने के लिए हमने किताब लिखी। तो जब संविधान के उस आरक्षण के मुद्दे पर मैंने बताया भाई वो समय ख़त्म हो गया, पहले ही बार में हम धोखा खा गए, हम लोग जेल में चले गए और चुनाव हो गया, जो लोग सब राजनीति में थे वो हिस्सेदार हो गए और हम लोग शिकार हो गए। तो मुगलों अंग्रेज़ों के शिकार भी रहे, इधर पिछली सरकारों के भी शिकार हो गए, और इसीलिए तुम्हारे आरक्षण पर बहन जी रोक लगाती हैं। नहीं देखिए, जाति,
सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास।
ये जाति जो है, आप गर्व है ना हमें, निषाद राज, एक निषाद राज के वंश में पैदा होना हमारे लिए गर्व है ना। इस भारत के भगवान राम जिसको गले लगाए हो हमारे लिए गर्व है ना। हमारी आबादी 18 परसेंट अंग्रेज़ों को भगाया, मुगलों को भगाया, फांसी पर चढ़े तो हमारे लिए गर्व है ना। हम इस देश के, उत्तर प्रदेश के और दिल्ली, हम सरकार बनाते बिगाड़ते हैं, इसके गर्व हमें ना। आज क्यों नहीं, आखिर कांग्रेस कहती थी मैं जिता के लाया, तब निषाद अलग हो गए, अब कहीं नहीं जीत जाती उत्तर प्रदेश से, कई प्रदेशों से जहाँ जहाँ भाई माझी को मिलेगा, अब बिंदी लग जाए तो नहीं मिलेगा। उत्तर प्रदेश मतलब मध्य प्रदेश में बहुत लंबे तक सरकार थी, छत्तीसगढ़ में उनकी सरकार है, तो हमारे लोग ऐसे बिहार में हैं भाई, केवट मल्लाह को वेस्ट बंगाल में अनुसूचित जात की सूची में, और जब बंगाल से बिहार अलग हुआ आज़ादी के बाद, तो आरक्षण तो अलग नहीं हो जाएगा ना, तो केवट मल्लाह को मिलना चाहिए बिहार में, तो काहे गलत कर, क्योंकि हमारे लोग सदन में रहने की वजह से ये जो आरक्षण का लाभ लेने वाली जातियाँ वो हीरो हो गई, हमें जीरो। तो हमारे लोग जब जान गए तो इनको अब जीरो बना रहे हैं। अब कांग्रेस का बटन छूना बंद कर दिया, कहें ये महापापी बटन है, इसको नहीं छूना चाहिए। ये सपा बसपा को भी बटन दिया और बदले में क्या किया, तालघाट नदी बसपा ने छीन ली, फाइल वापस करा लिया। सपा हमें गुमराह करती रही थी इस साल से। विशम्बर जी आरक्षण का आंदोलन के लिए आवाज़ उठाते रहे लोकसभा में, वहाँ से भी सपा वॉकआउट करती। तो ये हमारे आरक्षण के मुद्दे पर सारे लोग विरोध में हैं। भारतीय जनता पार्टी को मैं धन्यवाद इस लूँगा कि जब मैं इनके साथ आया तो हमारे से पहले माननीय योगी जी सांसद थे, हमारे मुद्दे को भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा था।
योगी जी ने बहुत बार सदन में आवाज़ उठाई केवट मल्लाह अनुसूचित जात की सूची में सूचीबद्ध इनको मिलना चाहिए, ये उसके हकदार हैं। बाद में सरकार बन गई, मैं आ गया, मैं लड़ाई लड़ने लगा, मेरे लिए भी धरना प्रदर्शन किया और कई बार अखबारों में छपा। माननीय योगी जी ने कहा कि नहीं इनकी लड़ाई लड़ेंगे। अब भारतीय जनता पार्टी ने वादा किया था कि मैं हम जैसे धारा 370 राम मंदिर, धारा 370 खत्म कर राम मंदिर बना रहे हैं, इसे आपके बच, आपके मछुआरों का भविष्य भी बनाएंगे। तो उसके लिए हमने एक रैली की लखनऊ में 17 दिसंबर 2021 को, इलेक्शन से पहले। हमारे लोगों ने, हमने वहाँ कहा कि भाई मैं वकील हूँ, भारतीय जनता पार्टी जज है, तो जनता वकील से क्यों नाराज़ हो, हम तो वकालत कर रहे हैं ना भाई, नाराज़ होना तो जज से नाराज़ हो, लेकिन विपक्षी क्या करते हैं कि नहीं वकील से नाराज़ हो जाओ। वकील से नाराज़ हो गए किस वकील के पास जाओगे, जो तुम्हारा हिस्सा लुटवा रहे हैं सत्तर साल से हाथी साइकिल पंजा वाले, जाओगे तो कहाँ जाओगे। अब भारतीय जनता पार्टी मेरे जैसा वकील कौन है जो मोदी साथ खड़ा रहता हो, योगी अमित शाह जी था। जब मैं आपका वकील प्रधानमंत्री और माननीय गृह मंत्री के पास आपके आरक्षण का मुद्दा, तो धैर्य रखिए। धारा तीन सौ सत्तर खत्म होने में सत्तर साल लग गए, राम मंदिर तो हम धैर्य रखे हुए हैं। क्यों? क्योंकि हमारे मामूल ने उलझा दिया था, उनके फाइल गायब करा दिया था। तो इस मुद्दे को मैं इसीलिए आरक्षण के मुद्दे को कि भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा था, हमारा मुद्दा है और वह मुद्दे पर अडिग हूँ और मुद्दे पर संघर्ष जारी रहेगा। और निश्चित रूप से आज नहीं संविधान में आरक्षण लिखा है तो मिलेगा, क्योंकि निश्चित रूप से सारे संविधान में जो हक हैं मोदी जी दे रहे हैं, सारे नागरिकों को दे रहे हैं, जिसका नहीं लिखा है उसको मिल रहा है।
उम्मीद है।
तो मेरा तो लिखा है ना, तो लेदर मैन को मिल गया, वाशर मैन को मिल गया, उसके आधार पर फिशरमैन को। तो माननीय योगी जी 18 जनवरी को हमसे पत्र मांगे, हमने ज्ञापन दिया। अठारह अठारह दिसंबर दो हज़ार बीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को माननीय योगी जी ने आरजीआई को पत्र लिखा। मैं उनको धन्यवाद दूंगा। पहली बार सत्तर साल में कोई मुख्यमंत्री registrar general of census of India से दिशा निर्देश मांगता हो कि केवट मल्लाह मझवार अनुसूचित जात के हकदार है, क्योंकि इसकी पहले सरकारें केवल गुमराह करती थी, शामिल कराएंगे शामिल कराएंगे, क्योंकि हम लोग तो शामिल ऑलरेडी ना, जैसे उतरा दक्षिणा मोची अहिरवार गहिरवार शामिल है चमार के नाम से, रजक बरेठा कन्नौजिया धोबी के नाम से शामिल है, वैसे केवट मल्लाह मझवार के नाम से शामिल है। तो ये कहना अलग से कि तुम्हें अलग है भाई, कंप्यूटर वाटर जब टाइप करोगे तो मिलेगा, पानी करोगे तो नहीं मिलेगा, पानी नहीं सब एक ही है। तो जब संविधान में मझवार लिखा हमें मिलना हुआ मझवार, तो योगी जी ने इसको लिखा, आरजीआई ने उसे एक्सेप्ट किया। अट्ठारह दिसंबर अट्ठारह जनवरी 2022 को आरजीआई ने लिखित रूप से कहा कि भाई डॉक्टर साहब जो कहते हैं वो सही है, हमारे उन्नीस सौ इकसठ तक केवट मल्लाह अनुसूचित जात की सूची में गिनती होती थी, और चूँकि हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश सेंसस मैनुअल में प्रिंटेड है, मैनुअल में लिखा हुआ है, और लेकिन इसका नोडल विभाग सामाजिक न्याय मंत्रालय, तो सामाजिक न्याय मंत्रालय में भेज दिया। सामाजिक न्याय मंत्री ने लिखित रूप से इंजीनियर प्रवीण निषाद जो सदन में आवाज़ उठाए, लिखित रूप से जवाब दिया है नारायण स्वामी ने कि मझवार हमारे 1950 से सूचीबद्ध है, अपरिवर्तनीय है और इनके जितनी भी कम्युनिटीज़ के मेंबर्स हैं उन्हें अनुसूचित जाति का हक मिलना चाहिए। तो जब आरजीआई एक्सेप्ट कर लिया, योगी जी ने हमारा साथ दिया, अब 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 सामाजिक न्याय मंत्री गृह मंत्री हैं।
तो अब उम्मीद nishad party को बढ़ती रही कि एक ना एक दिन आएगा कि अनुसूचित जाति में आरक्षण शामिल हो जाए।
निश्चित रूप से इसीलिए महाजा इसीलिए हमने महाजागरण जन जागरण अभियान शुरू किया, महाजन संपर्क अभियान, कि नौ साल बेमिसाल हमारा समाज जाने कि मैंने किले को पर्यटक का स्थल घोषित कराया, मैंने उसमें छप्पन फुट की मूर्ति लगाई, समाज मेरा जाने कि बीस करोड़ अड़तीस लाख का निषाद राज ऑडिटोरियम है, समाज जाने कि एक विधायक से ग्यारह विधायक बनाए, आज ग्यारह विधायक वकालत कर रहे हैं जिसके वजह से योगी जी लिख रहे हैं।
मंत्री जी, मंत्री जी आखिर में एक सवाल ओवरऑल ले लेते हैं। 2024 का चुनाव बेहद नजदीक है, तमाम पार्टियां इधर उधर रणनीति मंथन तमाम चिंतन कर रहे हैं। पटना का जिक्र आपने किया, पटना में तमाम विपक्षी दल मिले, 15 दल मिले हैं, अखिल, साइकिल भी थी, पंजा भी था, और उसके बाद हम देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में ये अफवाहें या कहें कि ये बातें तेज़ हैं कि पंजा और साइकिल साथ साथ चुनाव लड़ने जा रहे हैं 2024 का, बसपा के साथ महान दल चला गया है।
तो 2017 में तो साइकिल और पंजा एक साथ लड़ा था, आपने देखा क्या हश्र हुआ था, और मैं लड़ा था, हम पीस पार्टी nishad party सत्तर सीटों पर लड़ी थी। तो सपा और कांग्रेस एक बार 2017 में देख चुके हैं ना। 2014 से समाजवादी पार्टी समाजवादी पार्टी जो कहती उससे उल्टे ही होता। 2014 में आपने देखा होगा आए और हम उस समय हम थे और आपने 2014 में चुनाव हुआ केंद्र का, और मैं उस समय एक आंदोलन किया लखनऊ में, और मैंने आरक्षण पर आंदोलन किया और समाजवादी पार्टी ने लाठीचार्ज कराई और समाज नाराज हुआ। तब 18 परसेंट आबादी सपा से अलग हो गई। तो जब अति पिछड़ी जात अलग हो गई, राजभर अलग हो गया, तो चौदह हज़ार चौदह में सपा कहाँ चली गई, कांग्रेस भी खत्म हो गई।
यानी जितने भी प्रपंच अपना ले,
2017 में 2017 में कांग्रेस और सपा एक होकर लड़ी और उस समय ओम प्रकाश राजभर भैया मतलब वो समय सब लोग थे, भाजपा के साथ आए और मैं अलग लड़ा। आप देखो कैसे हुआ। 2019 में सपा और बसपा एक होकर लड़ी। 2019 में सपा बसपा जब एक होकर लड़ गई और दो हज़ार दो हज़ार उत्तर प्रदेश में एक होकर लड़ने के बाद कुछ नहीं कर पाए, अठारह परसेंट मच वोट लेके हम मोदी के साथ खड़े रहे। तो 2022 में आप देख लो अलग लड़े दोनों लोग और मैं मोदी के साथ खड़ा रहा। ऐतिहासिक रूप से सैंतीस बरस बाद देखो फिर योगी जी बैठ गए। 2023 में आप देख लो कि सारे निषाद भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं और सारे नदियों के किनारे निषाद हैं। अब बड़े बड़े शहर नदियों के किनारे है, अब एक मुश्त वोट दे दिया, आप देखो न महानगर पालिका कैसे जीत आई। तो दो हज़ार चौबीस में भी हमारे समाज के लोग उनके साथ रहेंगे। मोदी जी से अटूट गठबंधन है, कहाँ जाएंगे? तो रेता का जिस तरीके से भगवान राम ने गले लगाया, वैसे निषाद राज के वंशज के बेटे डॉक्टर संजय को मोदी जी भी लगाए, पूरे देश में मछुआरे वोट देकर मोदी जी को गद्दी बैठाएंगे।
चलिए मंत्री जी, बहुत शुक्रिया आपका हमें समय देने के लिए और निषाद समाज पर इतनी बेबाकी से बात करने के लिए। क्या दर्द उन्होंने सहा और किस तरह से पूरी जर्नी रही और किस तरह से अब आरक्षण पर चर्चा चल रही है और उम्मीद है nishad party को कि बहुत जल्द अनुसूचित जाति में आरक्षण के नाम पर निषाद समाज भी हो जाएगा। तो मेरे साथ मौजूद थे Dr. Sanjay Nishad, जो कि यूपी सरकार में कैबिनेट मंत्री भी हैं। उनसे हमने बहुत मुद्दों पर बातचीत की है, 2024 को लेकर भी बातचीत की। फिलहाल के इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए News World India.